Hello everyone, welcome to Visionary Classes. So आज एक नया यूनिट स्टार्ट करने वाले हैं जो कि UGC NET के एग्ज़ाम का पार्ट है, जो कि हम आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये Unit-5 से आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो Unit-5 का जो टॉपिक होगा हमारा वो होगा Solar Radiation and Spectral characteristics, ठीक है। तो इस यूनिट में हम बेसिकली एनर्जी रिलेटेड चीज़ें पढ़ेंगे, जो भी एनर्जी से रिलेटेड हमारी चीज़ें होंगी उसको हम अच्छे से रिवीजन करेंगे। ओके, तो UGC NET JRF का जो एग्ज़ाम है वो काफ़ी हद तक अब डिले हो चुका है। तो क्योंकि डिले हो चुका है, आपके पास और भी समय है प्रिपरेशन के लिए, तो आप इस चीज़ को बड़े अच्छे से समझ लें कि आपको अगर डीप अंडरस्टैंडिंग ना हो सब्जेक्ट्स की तो आपको नुकसान होना ही है, ठीक है। तो आप सारे जितने भी वीडियो लेक्चर्स अभी तक हमारे चैनल में अपलोडेड हैं, ठीक है, आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ करें और उस चीज़ के बारे में समझें कि हम समझा क्या रहे हैं, ठीक है। क्योंकि जो चीज़ हम समझा रहे हैं यहाँ पे वो आपके एग्जाम्स में डेफिनेटली आएगा, इससे कोई शक नहीं है। क्योंकि उतना डिटेल में एनालिसिस करने के बाद अगर किसी चीज़ का आपको आंसर नहीं आता है तो ये थोड़ा आपके लिए शर्मनाक बात है, ठीक है। तो ध्यानपूर्वक पढ़ें। ओके, तो आज का जो टॉपिक है हम स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो पहला जो हम पढ़ने वाले हैं उसमें जो पहला चीज़ हम पढ़ने वाले हैं वो है Solar Radiation, ठीक है। तो Solar Radiation होता क्या है? It is called as radiant energy emitted often coming from the sun, ठीक है, also called as electromagnetic radiation. आया समझ में? तो सबसे पहली बात क्या होता है कि सन में न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा है, ठीक है। तो न्यूक्लियर फ्यूजन की वजह से क्या हो रहा है कि एनर्जी जो है वो रेडिएट होगी। तो रेडिएट होके वो किस फॉर्म में पहुंचती है हमारे अर्थ के पास? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस के फॉर्म में पहुंचती है। तो you know that electromagnetic radiations means उसमें इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी भी होगा और मैग्नेटिक प्रॉपर्टी भी होगा, दोनों होगा। तो ये क्या करता है? ये act as a resource on the earth, ठीक है। मतलब हर एनर्जी का सोर्स अगर बोला जाए तो वो सोलर एनर्जी ही होता है अर्थ की तरफ, ठीक है। तो it is generally sources of all forms of energy which are turned in the form of heat, electricity using various technology, ठीक है। तो सोलर एनर्जी को हम दूसरे एनर्जीज में कन्वर्ट करते हैं और हम उसको यूज करते हैं अपने सुविधाओं के लिए, ठीक है। तो इतना तो आपको क्लैरिटी से समझ में आ रहा है कि Solar Radiation का मीनिंग क्या होता है। Radiant energy emitted from the sun अगर बोला जाए सोलर एनर्जी तो वही होता है। ओके, तो फिर आता है कि ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम बात क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, इसका एक रेंज होता है, रेंज और स्पेक्ट्रम।
ओके, रेंज और स्पेक्ट्रम ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन EMR, ठीक है। तो ये जो रेंज है ये स्टार्ट कहाँ से होता है, ये आपका अगर मैं बात करूं तो ये गामा रे से स्टार्ट होता है और आपका रेडियो वेव्स में खत्म होता है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो वेवलेंथ है, ठीक है, वेवलेंथ का जो क्रेस्ट है देखो कैसा है और ट्रॉ है, ये बहुत ही नज़दीक है, ठीक है। गामा रे की बात करूं तो इसका जो वेव है क्रेस्ट और ट्रॉ ये बहुत ही पास पास है। इस वजह से क्या होता है कि इसकी जो वेवलेंथ होती है, देखो वेवलेंथ को मैं यहाँ पे लाम्बडा से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। वेवलेंथ जो होती है फॉर गामा रे वो सबसे कम होगी, लीस्ट होगा। ओके, और हमने ये भी पढ़ा है कि जो फ्रीक्वेंसी होती है वो speed of light upon lambda होता है, ठीक है, तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो कोई भी चीज़ अगर इस फॉर्म में होता है कि फ्रीक्वेंसी सी अपॉन लाम्बडा होता है, तो अगर मैं गामा की फ्रीक्वेंसी की बात करूं, फ्रीक्वेंसी ऑफ गामा ऑब्वियसली क्या होगा, हाई होगा, ठीक है। तो गामा की फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा हाई होती है, गामा का वेवलेंथ सबसे ज़्यादा कम होता है, और क्या होता है कि इसकी एनर्जी भी बहुत ज़्यादा जो होगी वो हाई होगी। क्यों होगी उसका रीज़न भी बताता हूँ। हमने पढ़ा है आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन, जिसकी मैं अगर बात करूँ E equal to S C upon lambda, ठीक है। तो लामड़ा जितना कम होगा एनर्जी की वैल्यू उतनी ज़्यादा होगी। तो इलेक्ट्रिक जो हमारा एनर्जी है, एनर्जी ऑफ गामा रेज, ठीक है, energy of gamma rays is very high, ठीक है। तो गामा रे की जो एनर्जी होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। आपका देखो जो रेंज है वेवलेंथ का वो काफ़ी कम है, इस वजह से आपका लामड़ा जितना कम उतना ज़्यादा एनर्जी, ठीक है। तो तीन कंसेप्ट याद रहना चाहिए, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा, लामड़ा कम एंड एनर्जी ज़्यादा, आया समझ में। तो इसी तरीके से रेडियो वेव्स का क्या होगा, ठीक ऑपोजिट केस बन जाएगा, ठीक है। तो ये तुमको समझ में आ रहा है। फिर देख लो कि जो हमारा विजिबल रेंज है, जिससे कि आपकी दृष्टि काम करती है, आपको सब चीज़ें दिखती है वर्ल्ड में, वो कहाँ से कहाँ है, वो अराउंड 380 से लेके 750 तक आपको दिख रहा है। यहाँ पे देखो ये विजिबल रेंज होता है। और बाकी तो आपको पता ही है ये है क्या, ये विबगॉयर है, ये आपको पता ही है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. ये सिंपल है, इसमें कुछ नया चीज नहीं है, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आएगा। अब रेडियो वेव्स का आप देख रहे हो तो ये जो पास पास वेवलेंथ होने की वजह से क्या होगा, इसके वेवलेंथ जो होंगे ये शॉर्ट होंगे, बट इसकी अगर मैं बात करूं इसके जो वेवलेंथ होंगे ये लॉन्ग होंगे, ठीक है। तो रेडियो वेव्स एक तरीके से क्या हो जाएगा, लॉन्ग वेव के में कंसिडर किया जाएगा, और गामा, एक्सरे और यूवी और विजिबल वगैरह को अगर मैं कंसिडर करूं तो ये सब शॉर्ट वेव्स के फॉर्म में हमारे पास पहुंचेंगे, ठीक है। तो ये आप समझ लो, short wave and long wave का जो कॉन्सेप्ट है वो उसके वेवलेंथ के आधार पर दिया गया है। आया समझ में? इतनी क्लैरिटी तो हो गई होगी आपको। फिर अगर मैं बात करूं कि जो सन की जो टोटल एनर्जी, ठीक है, emitted by the sun and received at the extremity of the atmosphere is called as क्या, कांस्टेंट फॉर्म में है, जिसको हम क्या बोलते हैं, solar constant. This is solar constant. मतलब क्या है कि ये है हमारा सन, ठीक है, और ये है अर्थ। जो रोशनी उसके एटमॉस्फेयर में परपेंडिकुलरली जाके स्ट्राइक करेगी, ठीक है, उस चीज को हम क्या बोलते हैं, सोलर कांस्टेंट कंसिडर करते हैं, ठीक है, सोलर कांस्टेंट कंसिडर किया जाता है। This is solar constant, ठीक है। तो सोलर कांस्टेंट का मीनिंग समझ में आ गया। तो दिस इज सोलर कांस्टेंट। तो इसकी जो that is received per unit area of the earth surface is 343 watt per metre square per second, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे क्या होता है कि आपका जो सोलर कांस्टेंट रहता है उसकी वैल्यू होती है 1365 वाट पर मीटर स्क्वायर पर सेकेंड होता है, और जो अर्थ रिसीव करता है वो 343 वाट पर मीटर स्क्वायर पर सेकेंड पे रिसीव करता है। कौन? जो हमारा अर्थ का एरिया होता है वो इतना रिसीव करता है। तो वो बीच का जो एनर्जी है वो कितना कम हो गया है। तो ये एनर्जी जाता कहाँ है? ये एनर्जी ऑब्वियसली तुम्हारे अर्थ के एटमॉस्फेयर के साथ इंटरेक्ट करके री रेडिएट हो जाते हैं या एब्जॉर्ब हो जाते हैं या ट्रांसमिट हो जाते हैं या स्कैटर हो जाते हैं, ठीक है। ये सब चीजें इस प्रोसेस में होता है, ठीक है। इतना तुमको समझ में आ रहा है। तो पूरी की पूरी एनर्जी पहुंचती नहीं है अर्थ के सरफेस पे, ओके।
नेक्स्ट थिंग अगर मैं बात करूं, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस पढ़ रहे हो तो उसके यूजेस के बारे में तो जरूर पढ़ोगे, ठीक है। तो अगर मैं रेडियो वेव्स की बात करूं तो सबको पता है कि वो किस में यूज होता है, ब्रॉडकास्ट में, ठीक है। रेडियो और टेलीविजन वगैरह में जो तुम देखते हो एंटीना के थ्रू से, वो कौन से आता है, वो रेडियो वेव से आता है, क्योंकि उसकी रेंज जो है वो ज़्यादा है, उसकी वेवलेंथ जो है वो ज़्यादा है, इस वजह से उसको वहाँ पे यूज़ किया जाता है ताकि वो ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करे और तुम्हारे तक पहुँचे। फिर माइक्रोवेव तो पता चल रहा है कि कुकिंग यूटेंसिल्स में यूज हो रहा है, रडार में यूज हो रहा है, टेलीफोन एंड अदर सिग्नल्स में यूज हो रहा है, ये आपको भी पता है कि माइक्रोवेव्स यूज होते हैं उसमें। इंफ्रारेड तो आप समझ रहे हो कि जो एसी एयर कंडीशंस आप लगा रहे हो उसके पीछे से जब जो धुआं निकलता है, जो एग्जॉस्ट निकलता है, वो एक तरीके से किस तरीके का वेव है, वो हीट वेव्स के फॉर्म में जनरेट होता है। सन है, फायर रेडिएटर्स हैं, तो हीट वेव एक तरीके से इंफ्रारेड के फॉर्म में पहचाना जाता है। बाकी विजिबल तो सबको पता ही है। अल्ट्रावायलेट की बात करें तो ये फ्लोरोसेंट लैम्प्स में दिखते हैं, किसी लैब्स में होते हैं, लैब में कुछ इंस्ट्रूमेंट्स में दिखते हैं, ओके। एक्सरे भी आपको पता है कि बॉडी के स्कैनिंग के लिए डॉक्टर्स यूज करते हैं, ओके। और गामा रे एक कैंसर ट्रीटमेंट्स के लिए भी यूज होता है, क्योंकि उसकी एनर्जी बहुत हाई होती है तो वो कैंसर ट्रीटमेंट के लिए यूज हो सकती है, क्योंकि वो कैंसर सेल्स को बर्न करने में आपकी मदद करती है, ठीक है। इतना क्लैरिटी हो गया। अब हमारा आगे चलते हैं, हम इंसुलेशन पढ़ेंगे, ठीक है। व्हाट इज इंसुलेशन, ओके। तो इंसुलेशन की अगर मैं बात करूं तो इंसुलेशन क्या होता है कि it is the incident solar power per unit area at certain location and it varies according to what position of earth, time of the day, month of the year, angle of incidence and presence of cloud. अब देखो क्या होता है, incident solar power per unit area की बात की है तो एक एरिया में पर्टिकुलर पोजीशन पे पर्टिकुलर एरिया में जो इंसिडेंट सोलर एनर्जी गिर रही है उस एरिया में, वो किस चीज पर डिपेंड करेगी। अब साल भर क्या होता है कि अर्थ टिल्ट होता है ऐसे, ठीक है, अर्थ का टिल्टिंग है ऐसे, ठीक है, वो कभी ऐसे टिल्ट होता है तो कभी ऐसे टिल्ट होता है। तो ये एरिया जब सन के तरफ झुका हुआ होगा, ये सन के एरिया इस तरफ झुका हुआ है, इस समय में क्या होगा, सन के तरफ से झुका हुआ नहीं है, ठीक है। तो ये अर्थ की जो टिल्टिंग है उस पर डिपेंड कर रही है कि किस तरीके से वो जो वही जगह एक समय पे ऐसा है और वही जगह एक समय पे वैसा है, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या आ गया कंसेप्ट टाइम का, कि टाइम और मंथ ऑफ द ईयर के हिसाब से क्या हो रहा है तुम्हारा चेंज हो रहा है। क्या एक ही जगह का जो सन की तरफ झुकाव है, टिल्टिंग है, वो चेंज हो जा रहा है, ठीक है। दूसरा चीज क्या है कि सन की रोशनी जो है वो पोल्स के पास कम पहुंचती है, तो इस वजह से क्या होता है कि वहां पे आइस कैप्स का फॉर्मेशन हो पाता है, क्योंकि वहां पे टेम्परेचर कम रहता है, सन की रोशनी पहुंच, बहुत कम पहुंचती है, इस वजह से उनको मदद हो जाती है, ठीक है। तो इस वजह से वहां पे आइस का फॉर्मेशन होता है। तो पोजीशन ऑफ अर्थ पे डिपेंड करता है। वैसे ही अगर इक्वेटर की बात करूं तो इक्वेटर में क्या है, काफी गर्मी पड़ता है, ये भी आपको पता है। दूसरा चीज क्या है, एंगल ऑफ इंसिडेंस, जो झुकाव की बात कर रहा हूँ कि किस तरीके का झुकाव है उस पर डिपेंड करता है। प्रेजेंस ऑफ क्लाउड्स पे भी डिपेंड करता है। क्लाउड्स जो है उससे सूरज की रोशनी जो है वो कम पेनिट्रेट करेगी, धुंधली पेनिट्रेट करेगी, डिमिंग इफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक वर्ड भी बता रहा हूँ, डिमिंग इफेक्ट, ठीक है। डिमिंग इफेक्ट एक अलग कॉन्सेप्ट है, मैंने इसको यहाँ पे वर्ड को यूज किया है, बट आप जाके इसको पढ़ो जरूर कि ये डिमिंग इफेक्ट होता क्या है, ठीक है। ये इससे रिलेटेड नहीं है, बट एक तरीके से डिमिंग इफेक्ट की तरह हो जाता है, मैं ये बताना चाहता था, ठीक है। फिर बात करें तो क्या होता है कि इन टोटल जो होता है कि 99% of the energy flux from the sun is in the spectral region of कितना 0.15 से 4 माइक्रोमीटर तक है, ठीक है, with approximately 50% in the visible region जो 0.4 से लेकर 0.7 माइक्रोमीटर तक है। सोलर स्पेक्ट्रम जो होता है वो पीक करता है किस रीजन पे, 0.49 पिकोमीटर पे, the green portion of the visible light. यहाँ पे क्या होता है कि सोलर स्पेक्ट्रम का जो हाई हो जाता है, हाई पिक, पिकिंग हाई हो जाता है, यहाँ बहुत ज्यादा क्या होता है इसमें शो करने लगता है, ठीक है। तो Solar Radiation को हम किससे मेजर कर पाते हैं, पायरानोमीटर और पायरो हीलियोमीटर, ये दो हैं। तो पायरानोमीटर का स्ट्रक्चर आप यहाँ पे देख सकते हो, ये एक पायरानोमीटर और टिपिकल पायरानोमीटर का स्ट्रक्चर होता है। इसमें क्या होता है कि ऊपर में एक प्रोडक्टिव लेंस होता है, नीचे एक ब्लैक बॉडी रखा जाता है, फिर वोल्टेज आउटपुट टर्मिनल लगा जाता है, फिर थर्मोकपल मॉड्यूल रखा जाता है। तो एक तरीके से ये वोल्टेज के बेसिस पे Solar Radiation कितनी आ रही है, वोल्टेज के बेसिस पे ये कन्वर्ट करके हमको वाट पर मीटर स्क्वायर में देती है। क्या पायरानोमीटर का काम यही है। ओके, सो ये जो है ये एक्चुअल पिक्चर है पायरानोमीटर का, आप देख सकते हो, ठीक है। ये तो रे डायग्राम था बट ये आपका एक्चुअल है, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पे फिगर दिखा दिया है। ओके।
आगे चलते हैं तो कुछ और कंसेप्ट्स की अगर मैं बात करूं तो क्या होता है कि इनकमिंग Solar Radiation जो भी एटमॉस्फेयर में एब्सॉर्ब हो रहा है एटमॉस्फेरिक गैसेस के थ्रू से, उसमें क्या है, ऑक्सीजन है, ओजोन है, कार्बन डाइऑक्साइड है एंड वाटर वेपर है। ओके, फिर क्या होता है कि यूवी लाइट जो निकलता है ये कितने वेवलेंथ से कम में निकलता है, 0.18 माइक्रोमीटर से। ये किसके द्वारा एब्जॉर्ब हो जाता है, O2 मॉलिक्यूल के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाता है। किस हाइट पे, 100 किलोमीटर के अंदर में ये O2 मॉलिक्यूल के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाता है। कौन, यूवी लाइट जो होता है लेस देन 0.18 माइक्रोमीटर वाले। ओके, फिर क्या होता है कि ozone below 60 kilometre absorbs the most UV between 0.2 से 0.3, जो कि है 200 से 300 नैनोमीटर के बीच में। तो यहाँ पे मैं आपको एक डायग्राम दिखा रहा हूँ जिसमें आप देख सकते हो कि ये जो डायग्राम है यहाँ पे अलग-अलग रेडिएशंस किस किस फॉर्म में एब्जॉर्ब हो रहे हैं। आप देख सकते हो कि 0.8 से नीचे वाले जितने भी वेवलेंथ है उनको कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, इधर ओजोन एब्जॉर्ब कर रहा है, नहीं तो O2 एब्जॉर्ब कर रहा है। उसके बीच के जितने भी हैं अप टू 2.6 लगा लो, इसको कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, वाटर एब्जॉर्ब कर रहा है। उसके बाद के जो हैं वो सब कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब कर रहे हैं। ठीक है, तो एक तरीके से आप बोला जाए तो लॉन्ग वेव का जो एक्सट्रीम पोर्शन है वो कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, CO2 एब्जॉर्ब कर रहा है। ठीक है, और बाकी का जो बीच का पोर्शन जो है कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, वाटर एब्जॉर्ब कर रहा है। ठीक है, तो इसीलिए तो बोला जाता है कि ग्रीन हाउस गैस में सबसे ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन हो रहा है वो किस चीज का हो रहा है, वाटर वेपर का हो रहा है। देखो इंफ्रारेड कहाँ है, अब खुद नोटिस करो कि इंफ्रारेड जो है वो कहाँ पे मौजूद है और इसको कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, वाटर एब्जॉर्ब कर रहा है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स के कंफ्यूजन्स जो होते हैं वो इस वजह से होते हैं क्योंकि उनकी क्लैरिटी नहीं होती है कि वो किस तरीके से चीजों को समझ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस डायग्राम में कि एक अच्छा सा आपको फिगरेटिव वे में समझा दिया गया है कि जो आईआर है, इंफ्रारेड है, उसको एब्जॉर्ब सबसे ज्यादा कौन कर पा रहा है, वाटर मॉलिक्यूल कर रहा है। ठीक है, तो इस रेंज से लेके इस रेंज तक सारे के सारे जो हैं तुम्हारे वाटर के द्वारा एब्जॉर्ब हो रहे हैं। तो वाटर के द्वारा अगर हायर लॉन्गर वेवलेंथ्स एब्जॉर्ब हो जाएंगे तो क्या होगा, उनकी जो एनर्जी वो ट्रैप करके वाटर रख लेता है अपने पास। आया समझ में? ठीक है, तो ये पोर्शन क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं कि मैं आपको एक और छोटा सा चीजें समझा देता हूँ कि क्या होता है कि एनर्जी की इंटेंसिटी तो ठीक है, अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि इनकमिंग जो Solar Radiation है वो कैसा है। देखो ये है इनकमिंग जिसमें कि अल्ट्रावायलेट विजिबल ये सब दिख रहा है। ठीक है, फिर क्या होता है कि इंफ्रारेड के पास एक बड़ा सा गैप दिख रहा है आपको, ये जो पोर्शन है बहुत सारा गैप दिख रहा है। ठीक है, तो ये सारे इनकमिंग रेडिएशन है, पहले ही बताया था ये शॉर्ट वेव्स हैं। एक तरीके से मैं बोला जाए these are शॉर्ट वेव्स, ठीक है। ये क्या होते हैं, सारे के सारे इनकमिंग होते हैं, मतलब अंदर आते हैं, ठीक है, बाहर नहीं जाते हैं, ये अंदर आते हैं। बट आउटगोइंग की बात करूं तो ये क्या होता है कि ये बाहर जाता है। ये कहाँ से बाहर जाता है, ये धरती के सरफेस से जो रेडिएट होके जाता है वो आउटगोइंग होता है। तो इनकमिंग आ रहा है शॉर्ट वेव्स के फॉर्म में और लॉन्ग वेव्स के फॉर्म में निकल के जा रहा है, ठीक है। बीच में यहाँ पे आपको एक गैप दिखेगा, ये जो गैप्स आपको दिख रहे हैं बीच बीच में, इन यहाँ पे कोई एब्जॉर्प्शन हो ही नहीं रहा है, ना ही कोई रिफ्लेक्शन हो रहा है, ओके। तो यहाँ पे आप एक चीज देख सकते हो कि ये एक एटमॉस्फेरिक विंडो है, ओके। लॉन्ग वेव यहाँ से यहाँ तक है, बट सबसे ज्यादा जो आपका आउटगोइंग निकल रहा है वो इस रेंज पे निकल रहा है। ये समथिंग 9 माइक्रोमीटर से लेके 12 माइक्रोमीटर के बीच में है, ठीक है। इसको अगर हम बोला जाए, इसको हम एटमॉस्फेरिक विंडो कंसिडर करते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो प्लेस है, this place with limited और almost no absorption by the atmosphere is known as atmospheric window. यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी बहुत आई है, मतलब लाइट जो है, नहीं लाइट तो नहीं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस जो है वो अचानक से रिफ्लेक्ट बैक कर जाते हैं, ठीक है, पूरा पारदर्शी हो जाता है, कहीं पे भी ऑब्जर्वेंस नहीं, कुछ नहीं, डायरेक्ट बाहर निकल जाता है, ठीक है। ये 9 माइक्रोमीटर से लेके 12 माइक्रोमीटर की बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है। यही वो रीजन है जहाँ पे सबसे ज्यादा क्या एटमॉस्फेयर से पार होते हुए तुम्हारी सूरज की रोशनी, सूरज की रोशनी लॉन्ग वेव्स जो है वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाते हैं। आया समझ में? तो the places with limited और ऑलमोस्ट नो एब्जॉर्प्शन, यहाँ पे कोई एब्जॉर्प्शन नहीं है और लिमिटेड एब्जॉर्प्शन है बाय द एटमॉस्फेयर, इसको हम एटमॉस्फेरिक विंडो बोलते हैं, allowing us to peer into the atmosphere at various wavelength, ठीक है। तो इतना क्लैरिटी आपको आज समझा दिया मैंने है, ठीक है। इसके बाद हम सोलर एनर्जी से रिलेटेड कुछ और इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में भी पढ़ सक-, पढ़ेंगे आगे आने वाले लेक्चर्स में, जिसमें सोलर पॉन्ड वगैरह या सोलर प्लेट कलेक्टर वगैरह के बारे में भी हम समझने वाले हैं, ठीक है। तो ये यूनिट भी काफ़ी हद तक इम्पोर्टेंट है क्योंकि इससे आपको असर्शन रीजनिंग के भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, और उसके बाद which of the following true वाला भी क्वेश्चंस आता है, which of the following false वाला भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो एक क्लैरिटी रखो, एक दिमाग में ना एक अच्छी सी क्लैरिटी रखो, कहीं पे गलती मत करो, ठीक है। डीपली चीजों को समझो, although this is very basic but you need to understand those basics, क्योंकि इसमें अगर आप मात खा जाओगे तो आप एग्जाम में क्या करोगे, क्लियर कैसे करोगे, ठीक है। आई होप कि ये लेक्चर आपको एंजॉय किया होगा, और if you like this lecture please subscribe, do comment and, uh, share more and more. आपके ही चैनल है, ठीक है, आप ही लोगों के लिए है, तो आप ही इसको ग्रो कर सकते हो, ठीक है। Have a nice day.